स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari भारत में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जीके का एक और टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं। जो स्टूडेंट जीके की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि General Awareness की, चाहे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, चाहे आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी के किसी भी एग्जाम की, रेलवे एनटीपीसी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, या फिर अगर आप UP triple S C, UP P E T, U P S I और यूपी के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले हैं, या टीचर पोस्ट के लिए भर्ती होना चाहते हैं, जैसे टी ई टी, टेट की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी जो टीचर से रिलेटेड वैकेंसी हैं, या फिर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं और जीके की तैयारी कर रहे हैं, जीके से सिलेक्शन लेना चाहते हैं, क्योंकि जीके का एक बहुत बड़ा पार्ट एग्जामिनेशन में होता है। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं नई कंपनी और पुराने दलों के संस्थापक और उनसे रिलेटेड बातों के बारे में। तो Facebook, Microsoft, Ghadar party, Congress, इस तरीके के जो इम्पोर्टेंट कुछ हैं, इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो 40-45 संस्थापक और कंपनियां हैं उनके सीईओ के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम की, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब यार करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपका कोई भी किसी प्रकार का क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपके कमेंट का आंसर पाँच से दस मिनट के अंदर दे दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, गदर पार्टी के सह संस्थापक कौन थे? देखिए, गदर पार्टी की बात की जाए तो ये जो गदर पार्टी की है, इसकी स्थापना की थी लाला हरदयाल ने। Lala Hardayal was the co founder of this party. Lala Hardayal इस पार्टी के, गदर पार्टी के को फाउंडर हैं। पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष सरदार सोहन सिंह भाकना थे। मतलब ये जो गदर पार्टी थी, इसके जो संस्थापक अध्यक्ष थे वो सरदार सोहन सिंह भाकना थे और इसके जो को फाउंडर थे, सह संस्थापक थे लाला हरदयाल। आप इस बात को समझिए, जो मतलब फाउंडर थे वास्तव में वो तो कौन थे, सरदार सोहन सिंह भाकना, और जो को फाउंडर थे, यहाँ पे गलती हो जाती है, को फाउंडर जो थे वो आपके कौन है, लाला हरदयाल। गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को के एस्टोरिया में 1913 में अंग्रेज अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से हुई थी। देखिए, कितनी अच्छी बात है, जो गदर पार्टी की स्थापना हुई थी ये कहाँ पर हुई थी, अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में हुई थी, एस्टोरिया में 1913 में अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ से उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से हुई थी। गदर पार्टी की पहली बैठक सैक्रामेंटो कैलिफोर्निया में दिसंबर 1913 में आयोजित की गई थी। देखिए, गदर पार्टी से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आपका यहाँ से क्वेश्चन फंस जाएगा। यानी कि सह संस्थापक लाला हरदयाल, वास्तविक जो संस्थापक है अध्यक्ष थे सर, सरदार सोहन सिंह भाकना। अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को एस्टोरिया में 1913 में अंग्रेजी साम्राज्य को जड़ चुकाने के उद्देश्य से इसकी स्थापना हुई थी। इसकी पहली बैठक सैक्रामेंटो कैलिफोर्निया में हुई थी। नेक्स्ट अगर बात करें दूसरी दोस्तों इस कंपनी के बारे में बात करते हैं। ये जो कंपनी है ये है फेसबुक। यहाँ से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। आपने फेसबुक के बारे में बहुत सुना होगा। फेसबुक की स्थापना फरवरी चार फरवरी 2004 को की थी, हुई थी। तो चार फरवरी को फेसबुक की स्थापना होती है और चार फरवरी को ही वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है चार फरवरी को ही। तो इसी दिन फेसबुक की स्थापना हुई थी और इसके जो संस्थापक थे ये थे मार्क जुकरबर्ग। कौन थे? मार्क जुकरबर्ग, जिन्होंने फेसबुक की संस्था स्थापना की थी। अब कुछ और बात कर लेते हैं, इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में फंस जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो बिल गेट्स ने इसकी स्थापना की थी। किसकी स्थापना? माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना बिल गेट्स ने। गूगल की स्थापना की थी सर्जरी सर्जे ब्रिन और लैरी पेज ने की थी। किसने की थी? सर्जी ब्रिन और लैरी पेज ने गूगल की स्थापना की थी। ट्विटर की बात करें तो Jack Dorsey, Evan Williams, Noah Glass और विज स्टोन, इन चार लोगों ने मिलकर ट्विटर की स्थापना की थी। मैं आपको रिपीट कर देता हूँ, Jack Dorsey, Evan Williams, Noah Glass और विज स्टोन, इन चारों ने मिलकर किसकी स्थापना की थी? ट्विटर की स्थापना की थी। अल्फ़ाबेट की बात करें तो लैरी पेज और सर सर्जे ब्रिन ने ही स्थापना की थी। आ, किसकी? अल्फ़ाबेट की। तो जो अल्फ़ाबेट कंपनी है इसी की एक सहायक कंपनी है गूगल। किसकी? अल्फ़ा मतलब गूगल का पप्पा जी बोला है तो किसको बोलेंगे? अल्फ़ाबेट को बोलेंगे। नेक्स्ट है world wide web, W W W आपने देखा होगा, तो ये टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट स्ल्यू, किसने स्थापना की थी? Sir Timbers Tim Berners Lee and Robert Slew ने world wide web W W W की स्थापना की थी। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों व्हाट्सअप की, तो व्हाट्सअप की जैन कॉम और ब्रायन एक्टन। ब्रायन एक्टन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में फंस जाता है, मतलब एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो व्हाट्सअप की खोज किसने की थी? जैन कॉम और ब्रायन एक्टन ने स्थापना की थी व्हाट्सअप की। नेक्स्ट अगर बात करें तो जो ये सभी के सभी जो हैं ये सोशल मीडिया के पार्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम की बात करें तो Kevin Systrom and Mike Krieger, इन दोनों ने मिलकर स्थापना की थी इंस्टाग्राम की। इंस्टाग्राम आजकल बहुत मतलब चल रहा है, तो इसकी स्थापना किसने की थी? केविन सिस्ट्रोम और माइक क्रिगर। इसमें से देखिए इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप और ट्विटर, गूगल तो है ही, इन चार चीज़ों का मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में फंसने के चांस रहते हैं। तो Microsoft Bill Gates, Google Sergey Sergey Brin and Larry Page, Twitter Jack Dorsey, Evan Williams, Noah Glass, Biz Stone, Alphabet Larry Page and Sergey Brin. World wide web की बात करें तो Tim Berners Lee and Robert Slew, WhatsApp की बात करें तो जैन कॉम और ब्रायन एक्टन, इंस्टाग्राम की बात करें तो केविन सिस्ट्रॉम और एंड माइक क्रिगर, इन दोनों ने मिलकर खोज की संस्थापना की थी, स्थापना की थी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों एप्पल। एप्पल कंप्यूटर कंपनी, आपने एप्पल के बारे में तो सुना होगा। एप्पल के सह संस्थापक कौन थे? तो Steve Jobs, Steve Wozniak and Ronald Wayne, ये थे इसके सह संस्थापक। किसके? एप्पल कंप्यूटर कंपनी के Steve Jobs, Steve Wozniak, Ronald Wayne. एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को एप्पल की स्थापना हुई थी 1976। हाँ, ये वही समय था जब भारत में आपातकाल की स्थिति थी और इसी समय में 1976 में ही भारत में बयालीसवां संवैधानिक संशोधन लाया गया था। तो इसी समय पर यहाँ पर एप्पल कंप्यूटर कंपनी की स्थापना की थी। माइक्रोसॉफ्ट के जो संस्थापक फाउंडर हैं वो बिल गेट्स और पॉल एलेन हैं 1975 में। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों गूगल की बात करें तो गूगल तो अभी हमने पढ़ा ही था। गूगल गूगल है तो गूगल के फाउंडर है लैरी पेज और सर्जे ब्रिन। कौन कौन है? लैरी पेज और सर्जे ब्रिन, ये दोनों ही फाउंडेड इन सितंबर 1998, यानी कि उन्नीस सौ अठानवे में, उन्नीस सौ अठानवे में गूगल की स्थापना की गई थी लैरी पेज और सर्जे ब्रिन के द्वारा। चलिए, एक परमाणु परीक्षण किया गया था उन्नीस सौ अठानवे में। आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में कहाँ पर किया गया था, भारत के अंदर किया गया था उन्नीस सौ अठानवे में एक परमाणु परीक्षण। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों दूसरा अगला क्वेश्चन है पीपल्स प्लान का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया। देखिए जो पीपल्स प्लान है इसका सूत्रपात किया गया था एम एन रॉय द्वारा 1945 1945 के अंदर। किसके द्वारा? पीपल्स प्लान का। तो पीपल्स प्लान का जो सूत्रपात है किसके द्वारा किया गया? एम एन रॉय के द्वारा। गांधीयन प्लान ये श्रीमन नारायण अग्रवाल के द्वारा 1944 में, और बॉम्बे प्लान ये 1944 में। तीन प्लान हुए, तीनों के तीनों प्लान मैंने आपको इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर लिए। ओके, तो people's plan M N Roy 1945, Gandhian plan Shriman Narayan Agarwal 1944 और बॉम्बे प्लान, बॉम्बे प्लान 1944 यानी कि 1944 में हुआ था। बात करते हैं इसके संस्थापक कौन थे, तो ये तो सूत्रपात किया था। संस्थापक थे sir Purushottam Das Thakurdas, J R D Tata और घनश्याम दास बिरला, तीन लोगों ने। और यहाँ पर sir Ardeshir Dalal, sir Shri Ram, Kastur Bhai Lalji, A D Shroff और जॉन मथाई। तो इसमें से जो इम्पोर्टेंट हैं वो हैं आपका जे आर डी टाटा और जॉन मथाई एंड पुरुषोत्तम दास टंडन, ये आपको याद रखने ही रखने हैं। ओके, तो यहाँ पर बात करें तो इसके जो संस्थापक हैं ये sir Purushottam Das Thakurdas, J R D Tata, Ghanshyam Das Birla, sir Ardeshir Dalal, Shri Ram, Kastur Bhai Lal, Lal Bhai, A D Shroff और जॉन मथाई। भारत के प्रमुख उद्योगपतियों ने भारत के औद्योगिकी राज्य में पंद्रह वर्षीय योजना बनाई थी। तो people's plan M N Roy 1945, Gandhian plan Shriman Narayan Agarwal 1944 और बॉम्बे प्लान 1944 के अंदर हुआ था। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, ये है यंग बंगाल आंदोलन के संस्थापक। देखिए यंग बंगाल आंदोलन, आपने इसके बारे में बहुत ज़्यादा डीपली नहीं सुना होगा, लेकिन ये जो यंग बंगाल आंदोलन है इसके संस्थापक थे हेनरी लुई विवियन डेरोजियो ने यंग बंगाल मूवमेंट की स्थापना की, शुरुआत की थी। किसने की थी? हेनरी लुई विवियन डेरोजियो ने यंग बंगाल मूवमेंट की शुरुआत की थी। यह हिंदू कॉलेज कलकत्ता से उभरते हुए कट्टरपंथी बंगाल मुक्त विचारकों का एक समूह था। 1820 से 1830 की यह बात है। तो यंग बंगाल आंदोलन की संस्थापक कौन थे? Henry Louis Vivian Derozio. Okay, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है आ, सुन माइक्रो सिस्टम, जिसे 2009 में ओरेकल कॉरपोरेशन कॉरपोरेशन ने अधिकृत कर लिया, उसके संस्थापक कौन थे? देखिए सुन माइक्रो सिस्टम थे, इसके संस्थापक थे Scott McNealy, Vinod Khosla and Andy Wachtsolz Wiltjoy. उन्नीस सौ बयासी में स्थापित हुई थी। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग इतना भी ज़्यादा इसको डीपली मत पढ़िएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन नहीं हैं। देखिए अनुशीलन संस्थापक, अनुशीलन समिति की बात करें तो which of the following was not one of the founders of Anushilan Samiti. तो अनुशीलन समिति भारत में स्वतंत्रता संग्राम के समय बंगाल में बनी अंग्रेज विरोधी गुप्त और क्रांतिकारी सशस्त्र संगठन था। सबसे पहला प्रश्न यही बनता है, ये अनुशीलन समिति वास्तविक रूप से क्या थी? तो ये अनुशीलन समिति जो कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम के समय बंगाल में बनी अंग्रेजी विरोधी गुप्त क्रांतिकारी और सशस्त्र संगठन था, यानी कि अंग्रेजों को हराने के लिए, अंग्रेजों के विरोध करने के लिए अनुशीलन समिति की स्थापना की गई थी, जो कि अंग्रेजों के विरोध में गुप्त और क्रांतिकारी रूप से सशस्त्र संगठन के रूप में कार्यरत थी। संगठन में कुल तीन समितियाँ थी। उन्नीस सौ दो में तीन समितियों में से पहली समिति प्रमोथा मित्रा की थी, मतलब तीन समितियां थी। पहली जो समिति थी उन्नीस जो प्रमोथा मित्रा की थी, दूसरी समिति का नेतृत्व सरला देवी नामक और एक बंगाली महिला के हाथों में था। तीसरी के नेता थे अरविंद घोष, अरविंद घोष। कौन से, कौन थे? अरविंद घोष। तो जो अनुशीलन समिति थी इसके अंग्रेजों के विरोध में बनाई गई थी और गुप्त क्रांतिकारी और सशस्त्र संगठन था। जो इसकी तीन समितियां थी, इसकी तीनों समितियों में पहली समिति प्रमोथा मित्र, आ, मित्रा, दूसरी जो थी इसके सरला देवी के हाथ में थी और तीसरी के जो नेता थे अरविंद घोष थे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? तो राधाकांत देव 1830 में धर्म सभा नामक संस्था की स्थापना की थी। तो धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? राधाकांत देव 1830 में धर्म सभा नामक संस्था की इन्होंने स्थापना की थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, founder of the Bahmani kingdom, Bahmani सल्तनत के संस्थापक कौन थे? तो अलाउद्दीन बहमन, अन्य अलाउद्दीन हसन गंगू बहमन शाह हसन गंगू, और ये 3 अगस्त तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी को इसकी स्थापना हुई थी। बहमनी वंश की स्थापना हुई थी अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा।
नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, बंगाल गजट समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे, संपादक कौन थे? तो जो बंगाल गजट है इसके प्रकाशक जेम्स अगस्टम हिक्की थे। कौन थे? जेम्स, जेम्स अगस्टम हिक्की। ये बंगाल गजट जो भारत में समाचार पत्र चलाया गया था और इसके जो संस्थापक थे जेम्स अगस्टम अगस्टस हिक्की थे। साप्ताहिक पत्र जो कलकत्ता से उनतीस जनवरी उन्नीस सौ सत, सॉरी, सत्रह सौ अस्सी में आरंभ हुआ था। भारत से प्रकाशित होने वाला एक अंग्रेजी भाषा का पहला समाचार पत्र था। तो आपसे पूछ सकता है भारत में, भारत से प्रकाशित होने वाला अंग्रेजी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन था? तो बंगाल गजट था, जिसके संस्थापक या प्रकाशक जेम्स अगस्टम हिक्की थे। 1780 में 29 जनवरी को इसकी शुरुआत की गई थी कलकत्ता से। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, मिजो नेशनल फ्रंट के संस्थापक कौन हैं? मिजो नेशनल फ्रंट तो ये इसके हैं पू लाडेंगा। कौन है? लालदेंगा। 1961 में मिजो नेशनल फ्रंट एक मिजो मिजोरम का राष्ट्रवादी राजनीतिक दल था। क्या था? मिजोरम का एक राष्ट्रवादी राजनीतिक दल था मिजो नेशनल फ्रंट, और ये पू, पू लालदेंगा ने इसकी स्थापना की थी, संस्थापक थे मिजो नेशनल फ्रंट के। और इसके वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? तो पू जोरामथंगा। कौन है? पू जोरामथंगा इसके वर्तमान प्रेसिडेंट हैं मिजो नेशनल फ्रंट के। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14 आप देख सकते हो, 1875 में इंडिया लीग की स्थापना किसने की? देखिए इंडिया की लीग की स्थापना की तो ये शिशिर कुमार घोष ने की थी। किसने की थी? शिशिर कुमार घोष ने इंडिया लीग की स्थापना की थी, 1875 में की थी। 1928 में इंडिया लीग के संस्थापक वी के कृष्णन कृष्णा मेनन थे। Home rule for India league एक भी आया था, बाल गंगाधर तिलक ने इसकी 1916 में स्थापना की थी होम रूल लीग की, और 1916 में भारत ने इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की थी, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग। ओके, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो नेक्स्ट है विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें तो ये पाल राजा धर्मपाल ने इसकी स्थापना की थी, बिहार राज्य के भागलपुर में, भागलपुर जिले में स्थित है। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय इसके संस्थापक कौन है? बिहार राज्य के भागलपुर जिले में स्थित है, पाल राजा धर्मपाल ने इसकी स्थापना की थी। और अगर हम बात करते हैं नालंदा विश्वविद्यालय का विकास, तो ये कुमार गुप्त ने किया था, son of Chandragupta second. Chandragupta second का बेटा था कुमार गुप्त और उसने नालंदा विश्वविद्यालय का विकास किया था। तो आपसे दो प्रश्न पूछ सकता है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तो पाल राजा धर्मपाल और नालंदा विश्वविद्यालय कुमार गुप्त चंद्रगुप्त सेकंड का बेटा था। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तो नेक्स्ट है आपका वार्क। वार्क के संस्थापक कौन है? तो होमी जहांगीर भाभा ये संस्थापक हैं। कौन फाउंडर कौन है बार्क के? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, इसके संस्थापक भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसके संस्थापक है होमी जहांगीर भाभा। इसका मुख्यालय है महा महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र के ट्राम्बे में, और ट्राम्बे कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र के अंदर मुंबई में। तो महाराष्ट्र के मुंबई, मुंबई के ट्राम्बे में इसका जो है आपका मुख्यालय है बार्क भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान का। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन में और तीन जनवरी को इसकी स्थापना हुई थी। तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना की गई थी। तो हम बोल सकते हैं बार्क की जो स्थापना हुई थी ये प्रथम पंचवर्षीय योजना के तहत ही की गई थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, हेनरी ड्यूनेंट ने जेनेवा में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना की थी? देखिए हेनरी ड्यूनेंट की बात करें तो इन्होंने रेड क्रॉस की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? रेड क्रॉस की स्थापना की थी हेनरी ड्यूनेंट ने जेनेवा के अंदर। रेड क्रॉस 8 मई को इसका दिवस मनाया जाता है, तो रेड क्रॉस दिवस का मनाया जाता है 8 मई को मनाया जाता है। संस्थापक है हेनरी ड्यूनेंट के जन्मदिन पर इसको मनाया जाता है। तो आपसे पूछ सकता है रेड क्रॉस की स्थापना किसने की थी, तो हेनरी ड्यूनेंट ने की थी। आपसे पूछ सकता है, एक क्वेश्चन और आता है स्काउट गाइड, स्काउट गाइड तो इसके जो संस्थापक हैं ये कौन है? बेडन पावल। कौन है? बेडन पावल इसके संस्थापक हैं। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों डेमोक्रेटिक स्वराज पार्टी। क्या है डेमोक्रेटिक स्वराज्य पार्टी के संस्थापक कौन है? तो देखिए जो लोकतांत्रिक स्वराज पार्टी है इसके संस्थापक हैं बाल गंगाधर तिलक। 1920 में इसकी स्थापना हुई थी डेमोक्रेटिक स्वराज पार्टी की। स्वराज पार्टी जो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने 1923 में की थी। यानी कि जो स्वराज पार्टी है बाल गंगाधर तिलक ने, और इसकी स्थापना हुई थी 1923 में, और मोतीलाल नेहरू और चित्तरंजन दास ने स्वराज पार्टी की स्थापना की थी और डेमोक्रेटिक स्वराज पार्टी की बाल गंगाधर तिलक ने 1920 में की थी। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों एप्पल आईएनसी के संस्थापक कौन नहीं है, तो मार्क जुकरबर्ग एफबी के हैं जो कि इसके संस्थापक नहीं हैं। फाउंडर बात करें तो स्टीव जॉब्स, स्टीव वोजनाइक और रोनाल्ड वेन इसके स्थापना है एप्पल आईएनसी। फाउंडेड एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को इसकी स्थापना हुई थी, जिसका मैंने अभी अभी डिस्कस किया है। नेक्स्ट है ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है, तो राजा राममोहन राय ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं। कौन है ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? राजा राममोहन राय। राजा राममोहन राय ने ब्रह्म ब्रह्म मैनिकल मैगजीन, संवाद कौमुदी और मिरातुल अखबार तीन एकेश्वरवाद का उपहार, वंगदूत जैसे समाचार पत्रों का संपादन किया था। आपसे पूछ सकता है जो ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राममोहन राय हैं, इन्होंने आ, मतलब इनका जो योगदान था ये सती प्रथा को रोकने में भी इनका बहुत बड़ा योगदान माना जाता है, जब लॉर्ड विलियम बेंटिक के सहयोग से। ओके, तो यहाँ से आपसे पूछ सकता है जो राजा राममोहन राय हैं ब्रह्म समाज के संस्थापक, इन्होंने जो इनके अखबार का क्या थे, इनके जो संपादक हैं वो क्या थे, तो इनके ब्रह्मैनिकल मैगजीन, संवाद कौमुदी, मिरातुल अखबार, एकेश्वरवाद का उपहार, बंगदूत जैसे समाचार पत्रों का संपादन किया था। सती प्रथा का अंत गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक की सहायता से अठारह सौ उनतीस में कानून बनाकर इन्होंने किया था। मतलब सती प्रथा का ये विरोध करते थे और लॉर्ड बेंटि, लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इनका सहयोग किया था अठारह सौ उनतीस में और ये कानून लाए थे। आ, कानून प्रथा का, सभी प्रथा का उन्मूलन किया और राजा राम मोहन राय के ये प्रयास किए गए थे। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है कांशीराम। कांशीराम किस पार्टी, काशीराम, काशीराम है, काशीराम किस पार्टी के संस्थापक है? तो बहुजन समाज पार्टी, जो आपको आज की डेट में सुश्री मायावती की जो पार्टी दिखती है वो आपको काशीराम ने ही इसकी स्थापना की थी उन्नीस सौ चौरासी के अंदर। तो 1984 के अंदर काशीराम के द्वारा स्थापना की गई थी बहुजन समाज पार्टी की। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट है 2019 में भारत रत्न विजेता जो एक ग्रामीण विकास संस्था के संस्थापक थे, तो कौन थे? नानाजी देशमुख थे। कौन थे? नानाजी देशमुख थे। 2019 में इनको भारत रत्न विजेत भारत रत्न प्रदान किया गया नानाजी देशमुख को। दीनदयाल शोध संस्थान उन्नीस सौ बहत्तर में नानाजी देशमुख द्वारा स्थापित एक ग्रामीण विकास संस्था है। इनके द्वारा ही दीनदयाल शोध संस्थान उन्नीस सौ बहत्तर में स्थापना की गई थी। भूपेन हजारिका असम राज्य के गायक एवं संगीतकार होने के साथ ही एक कवि, फिल्म निर्माता, लेखक और असम की संस्कृति तथा संगत के अच्छे जानकार थे। इनको भी इनके साथ दो हज़ार उन्नीस का भारत रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया। प्रणब मुखर्जी देश के तेरहवें राष्ट्रपति रहे जिनको भारत रत्न प्रदान किया गया 2019 में। तो 2019 में तीन लोगों को भारत रत्न प्रदान किया गया था, नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और दा प्रणब मुखर्जी। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 1921 में बाबू शिव प्रसाद गुप्त और महात्मा गांधी के साथ काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? देखिए 1921 में बाबू शिव प्रसाद गुप्त और महात्मा गांधी के साथ काशी विद्यापीठ के जो संस्थापक थे ये भगवान दास थे। कौन थे? भगवान दास, जिन्होंने महात्मा गांधी और बाबू शिव प्रसाद गुप्ता के साथ आ, काशी विद्यापीठ की स्थापना की थी। गांधी जी ने इसका उद्घाटन किया था और इसकी स्थापना असहयोग आंदोलन के समय हुई थी। 10 फरवरी 1921 को वसंत पंचमी को बाबू शिव प्रसाद गुप्त द्वारा वैधेनी वाराणसी में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में इस विश्वविद्यालय का नाम महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ रखा गया है। यानी कि बाबू शिव प्रसाद गुप्ता का नाम बदलकर एंड महात्मा गांधी के साथ इन्होंने स्थापना की थी काशी विद्यापीठ की, जिसका नाम बदलकर अब कर दिया गया है महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? तो अभी अभी बताया था मैंने, फाउंडर हैं बिल गेट्स और पॉल एलन। 4 अप्रैल 1975 को इसकी स्थापना हुई थी। कब स्थापना हुई थी? तो माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना हुई थी 4 अप्रैल 1975 को बिल गेट्स और पॉल एलन के द्वारा स्थापना की गई थी। नेक्स्ट बात करें दोस्तों, डॉक्टर विंदेश्वरी पाठक किसके संस्थापक हैं?
डॉक्टर बिंदेश्वरी पाठक किसके संस्थापक हैं? तो सुलभ इंटरनेशनल 1970 में इसकी स्थापना की थी। डॉक्टर बिंदेश्वरी पाठक ने सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक हैं। इनका कार्य स्वच्छता और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अग्रणी माना जाता है। तो डॉक्टर बिंदेश्वरी पाठक किसके संस्थापक हैं? सुलभ इंटरनेशनल 1970 में इसकी स्थापना की गई थी। इसके संस्थापक हैं। इनका कार्य है स्वच्छता और स्वास्थ्य में के क्षेत्र में अग्रणी माना जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट है सत्यशोधक समाज। सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन हैं? तो ज्योतिबा फुले सत्यशोधक समाज के संस्थापक हैं। 24 सितंबर 1873 पुणे में इसकी स्थापना की गई थी। 24 सितंबर 1873 के अंदर सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी ज्योतिबा फुले के द्वारा। नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फाउंडर कौन हैं? एआई, तो इसके हैं जॉन मैकार्थी। कौन है? John McCarthy. नेक्स्ट है कांग्रेस की स्थापना किसने की? देखिए कांग्रेस के बारे में एक क्वेश्चन जरूर आता है, तो इसके जो फाउंडर हैं वो हैं अलन ऑक्टेवियन ह्यूम। कौन है? ए ओ ह्यूम, हम इनको शॉर्ट में बोल सकते हैं ए ओ ह्यूम। इस समय भारत के जो गवर्नर जनरल हुआ करते थे लॉर्ड डफरिन हुआ करते थे। तो डफरिन के शासनकाल में, डफरिन के शासनकाल में भारत के अंदर कांग्रेस की स्थापना की गई थी। Indian National Congress conducted his first session Bombay अट्ठाईस से इकतीस दिसंबर अठारह सौ पचासी को इसकी स्थापना, पहला इसकी अध्यक्षता की गई थी। यानी कि इसकी जो फर्स्ट सेशन था, प्रथम सत्र था, बॉम्बे के अंदर 28 से 31 दिसंबर तक चला था अठारह सौ पचासी में। प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले अधिवेशन के अध्यक्ष हुए थे। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बॉम्बे के गोकुलदास तेजपाल, तेजपाल संस्कृत में हुई थी। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, Founder of Archaeological Survey of India 1861, 1861 में स्थापना हुई भारतीय सर्वेक्षण आर्कियोलॉजिकल सर्वे की जो स्थापना हुई थी ये किसने की थी? तो ये फाउंडेड किया गया था 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम। किसने के द्वारा किया गया था? अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। Became its first director general, और यही अलेक्जेंडर कनिंघम ही इसके पहले आ, जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल बनाए गए। नेक्स्ट बात करते हैं founder of Forward Bloc. Forward Bloc की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। मकुर उन्नाव उत्तर प्रदेश में 3 मई उन्नीस सौ उनतालीस को इसकी स्थापना की थी। और ये जो 1938 के अधिवेशन में कांग्रेस के हरिपुरा का अधिवेशन था, इस अधिवेशन में इनको हरिपुरा के अधिवेशन में ही इनको सुभाष चंद्र बोस को अध्यक्ष चुना गया था कांग्रेस पार्टी का, लेकिन उन्होंने फिर इसको छोड़ दिया था और इंडियन नेशनल फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी इंडियन नेशनल कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद। सुभाष चंद्र बोस ने मकर उन्नाव में, उत्तर प्रदेश, तीन मई उन्नीस सौ उनतालीस को। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को बैसाखी के पर्व के दिन गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। तो खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे में बैसाखी के पर्व के दिन गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। चलिए, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश या दास वंश की स्थापना की थी। दास वंश को ही गुलाम वंश कहा जाता है। इस वंश ने दिल्ली की सत्ता पर 1206 से 1290 तक ईस्वी तक राज किया। कुतुब उद दिन अलवाक, कुतुब उद दिन अलवाक इसकी स्थापना की थी 1206 से 1210। अंतिम शासक मुजुद्दीन कैकावाद था। कौन था? कैका कैकावाद कैकाबाद इसका अंतिम शासक हुआ था गुलाम वंश का, जो कि मुजुद्दीन कैकाबाद था, बारह सौ सतासी से बारह सौ नब्बे। दिल्ली सल्तनत पांच वंश हुए थे, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश और फिर इसके बाद सल्तनत वंश हुआ था। मतलब सल्तनत वंश, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश हुआ था। तो ये उन्होंने उल्टा दे रखा है। चलिए तो नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है Aligarh Muslim university. Aligarh Muslim university की बात करें तो इसकी स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने। 1875 में सबसे पहले मोहम्मद एंग्लो ओरिएंट कॉलेज के नाम से स्थापित किया गया था। मतलब 1875 में सबसे पहले मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के नाम से इसकी स्थापना की थी, जो कि बाद में 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गई। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो 1921 में रविंद्रनाथ ठाकुर ने विश्वविद्या विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की थी, जो कि शांति निकेतन वेस्ट बंगाल के अंदर स्थापित किया गया। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तो सत्रह सौ चौरासी में द एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो विलियम जोन्स ने कोलकाता के स्थित फोर्ट विलियम में की थी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना। सत्रह सौ चौरासी में विलियम जोन्स ने कोलकाता के कोलकाता स्थित फोर्ट विलियम में स्थापना की थी। पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को कोलकाता पश्चिम बंगाल में फोर्ट विलियम कोलकाता में हुगली नदी के पूर्व किनारे पर बना एक किला है, जिसे ब्रिटिश राज के दौरान बनवाया गया था। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, अठारह सौ पचहत्तर में इंडिया लीग की स्थापना की थी, तो ये क्वेश्चन हो चुका है। शिशिर कुमार घोष ने 1928 में इंडिया लीग के संस्थापक वी के कृष्णन कृष्णा मेनन बनाए गए। होम रूल लीग की स्थापना 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने की थी और अप्रैल 1916 में भारत ने India Indian home rule league की स्थापना की। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग ये होता है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन एससीएफ और इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी आईएलपी की स्थापना किसने की? तो V R Ambedkar, doctor Bhimrao Ambedkar ने शेड्यूल कास्ट फेडरेशन और इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की थी। अनुसूचित जाति फेडरेशन भारत में एक संगठन था जिसकी स्थापना बी आर अंबेडकर जी ने 1942 में दलित समुदाय के अधिकारों के लिए की थी। नेक्स्ट बात करते हैं 1919 में सत्याग्रह सभा की स्थापना किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में बम्बई में 24 फरवरी 1919 को सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी। मतलब जो रॉलेट एक्ट आया था, रॉलेट एक्ट के विरोध के दौरान महात्मा गांधी ने कहा कि यह मेरा दृढ़ विश्वास है कि हम मुक्ति केवल संघर्ष के द्वारा ही प्राप्त करेंगे, न कि अंग्रेजों द्वारा हमें प्रदान किए जा रहे सुधारों से। मतलब महात्मा गांधी ने कितनी बड़ी बात कही, हमें उनका उन्होंने कहा कि मेरा दृढ़ विश्वास है कि हम मुक्ति केवल संघर्ष के द्वारा ही प्राप्त करेंगे, न कि अंग्रेजों द्वारा प्रदान किए जा रहे सुधारों से। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट है सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में पुणे महाराष्ट्र में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले 1905 पुणे महाराष्ट्र में। उद्देश्य था इसका नौजवानों को सार्वजनिक जीवन के लिए प्रशिक्षित करना। नेक्स्ट है दीन इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? तो पंद्रह में मुगल सम्राट अकबर द्वारा फतेहपुर सीकरी आगरा में इसकी स्थापना की थी, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश की स्थापना किसने की थी? यशवंत सिंह परमार ने हिमाचल प्रदेश की स्थापना की थी। हिमाचल प्रदेश की स्थापना किसने की थी? यशवंत सिंह परमार ने की थी। हिमाचल का नाम आचार्य दिवाकर दत्त शर्मा रखा गया। यूनियन टेरिटरी था 1 नवंबर 1956 से, इसे स्टेट का दर्जा मिला गया 25 जनवरी 1971 से। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, Natal Indian Congress NIC, National Indian Congress, Natal नहीं होगा, नेशनल इंडियन कांग्रेस की स्थापना तो फाउंडेड महात्मा गांधी अठारह सौ चौरानवे, नतल ही है ये, नतल ही है। अठारह सौ चौरानवे में स्थापना की थी महात्मा गांधी ने। गांधी मानद सचिव थे और अब्दुल हाजी एडम झावेरी अब, दादा अब्दुल्ला अध्यक्ष चुने गए थे। उद्देश्य था दक्षिण अफ्रीका में भारतीयों के साथ भेदभाव से लड़ना। मतलब इन्होंने दक्षिण अफ्रीका के अंदर जो भेदभाव की, भेदभाव के विरुद्ध जो लड़ाई लड़ी थी उसमें इन्होंने Natal Indian Congress, Indian Congress NIC की स्थापना की थी अठारह सौ चौरानवे में। नेक्स्ट अगर बात करते हैं दोस्तों तत्वबोधिनी सभा। तत्वबोधिनी की सभा की स्थापना 6 अक्टूबर अठारह सौ उनतालीस को कोलकाता के देवेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित की गई थी। अठारह सौ उनसठ में तत्वबोधिनी सभा का विलय ब्रह्म समाज में कर दिया गया। नेक्स्ट है Tata Institute of Fundamental Research के द्वारा किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो इसके प्रथम डायरेक्टर कौन थे? तो T I F R, Tata Institute of Fundamental Research, T I F R, Tata Institute of Fundamental Research और वाज फाउंडेड फर्स्ट जून 1945 को इसकी स्थापना की थी। Homi Jehangir Bhabha was appointed first director इसके बनाए गए थे होमी जहांगीर भाभा। चलिए दोस्तों, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। ये वो क्वेश्चंस हैं, अगर आपने ये 30 मिनट की वीडियो अगर चार पांच बार देख ली तो ये मान लीजिए आपको ये कंप्लीट याद हो जाएगी। और यहाँ से आपके कम से कम दो मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में फंसेगा ही फंसेगा, हंड्रेड परसेंट आपके एक से दो नंबर यहाँ से मिलेंगे। तो दोस्तों आप सभी को बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करना तो यार बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye, love you to all.